नाउ स्टूडेंट्स <clears throat> लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट, कह रहा है Whichphysicalprincipleisinvolvedintheworkingofajetaeroplane। Okay, अब देखिए ये कोई जेट aeroplane है, ओके स्टूडेंट्स, तो ये पूरा एक सिस्टम है अभी, अभी ये रेस्ट पर है मान लो, ठीक है ना। अगर ये रेस्ट पर है तो इसका मोमेंटम कितना होगा, इसका मोमेंटम होगा अभी कितना, इसका जो नेट मोमेंटम है, नेट मोमेंटम है वो जीरो है, मानते हो कि नहीं? क्यों सर, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी, ठीक। तो अभी ये रेस्ट पर है तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, जीरो। इसका कुछ ना कुछ मास होगा, लेट अस से एम, कुछ ना कुछ इसका मास होगा, okay students, let us से एम, तो एम इंटू we, तो इसका नेट मोमेंटम कितना आ गया, इसका net momentum M into V कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है ना। अब देखिए conservation of momentum, principle of conservation of momentum क्या बोलता है, ये बोलता है कि देखिए किसी सिस्टम का जो नेट मोमेंटम है वो कंजर्व रहता है। अगर किसी सिस्टम में कोई भी चेंज हो रहे हो, ठीक है, तो उसका जो नेट मोमेंटम है वो कंजर्व रहेगा, प्रोवाइडेड that कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो उसके ऊपर, बाहर से कोई इसको डिस्टर्ब ना लग, कर रहा हो फोर्स लगा के, ठीक। तो ध्यान से सुनो, ये जो आपका जेट aeroplane है, ठीक है ना, अभी इसके ऊपर कोई एक्सटर्नल एजेंट तो आके ऐसा फोर्स वोर्स लगा नहीं रहा है, जो भी होगा इसका इस, इस सिस्टम के अंदर ही होगा। मतलब आपको पता है इसका फ्यूल बर्न होगा, इसका फ्यूल बर्न होगा और गैसेस पीछे निकलेंगी इस तरीके से, ध्यान से समझिएगा, इसका फ्यूल बर्न होगा, गैसेस इस तरीके से पीछे निकलेंगी। अब ये जेट आगे की डायरेक्शन में जाएगा तो क्या हो रहा है, ध्यान से सुनिए, मैं यहाँ पे एक और डायग्राम आपको बना के दिखाता हूँ, ठीक है। अभी जब ये रेस्ट पर था, यानी कि जब अभी स्टार्ट नहीं हुआ था, तो इस सिस्टम का नेट मोमेंटम, ये बिफोर वाला काम है, बिफोर, अभी जेट स्टार्ट नहीं हुआ है, ठीक है ना, रेस्ट पर है, तो बिफोर जब ये स्टार्ट नहीं हुआ है तो इसका नेट मोमेंटम कितना है, जीरो है। तो स्टार्ट होने के बाद भी नेट मोमेंटम कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, ध्यान रखिए, ठीक। तो यहाँ पे देखिए जरा, <clears throat> इसी इसी जेट को हमने यहाँ पर बनाया, ये इस तरीके से। अब मान लो ये स्टार्ट हो चुका है, तो जब ये स्टार्ट हो जाएगा तो इसमें इसके जो फ्यूल्स वगैरह होंगे वो बर्न करना स्टार्ट करेंगे, तो पीछे के डायरेक्शन में कुछ गैसेस ऐसे निकलेंगी, ये देखिए इस तरीके से। तो ये जो गैसेस पीछे की डायरेक्शन में निकल रही हैं, अब देखो बच्चों, जो गैस पीछे इस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है, तो उस गैस के पास कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी, वो आई कहाँ, कहीं बाहर से तो आई नहीं है, है तो उसी सिस्टम का पार्ट है ना, यानी कि इस सिस्टम को किसी ने बाहर से डिस्टर्ब नहीं किया है, ठीक है। तो ध्यान से सुनिए, कुछ मोमेंटम पीछे की डायरेक्शन में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यस सर आ रहा है। क्यों आ रहा है, ध्यान से चेक करो, पीछे जो गैस निकल रही है इसके पास कुछ ना कुछ तो मास होगा, यस सर, कुछ ना कुछ तो मास होगा, यस सर, इसके पास कुछ ना कुछ तो वेलोसिटी होगी, किसी वेलोसिटी से पीछे निकल रहा होगा, ठीक, यानी कि मास इंटू वेलोसिटी है गैसेस के पास, यानी कि गैसेस के पास मोमेंटम है, यस सर। तो ये जो पीछे की डायरेक्शन में गैसेस निकल रही है इसके पास कुछ ना कुछ मोमेंटम होगा, लेट अस से वो मोमेंटम कितना है, P1 है, लेट अस से वो मोमेंटम कितना है, P1 है, ठीक। अब सुनो, अगर पीछे की डायरेक्शन में एक मोमेंटम बन गया है और नेट मोमेंटम अगर जीरो करना है, मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, ध्यान से सुन लीजिए, मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, तो यदि पीछे की डायरेक्शन में एक मोमेंटम बना है तो उतना ही मोमेंटम आगे की डायरेक्शन में बनेगा, उतना ही मोमेंटम आगे की डायरेक्शन में बनेगा, यानी कि रॉकेट को भी एक मोमेंटम मिलता है, कितना, उतना ही जितना पीछे बना है। तो गैसेस जितना मोमेंटम लेके पीछे की डायरेक्शन में निकलती हैं उतना ही मोमेंटम रॉकेट को भी मिलता है, ठीक।
बस रॉकेट आगे चलने लगता है, क्या दिक्कत है। देखिए जब तक नहीं चल रहा था नेट मोमेंटम कितना था, zero. Principle of conservation of momentum से रॉकेट जब स्टार्ट हो जाता है तब क्या होता है, गैसेस के पास कुछ मोमेंटम आ जाता है, तो जितना मोमेंटम पीछे बनेगा उतना ही तो आगे बनेगा। बात समझो, मान लो पीछे की डायरेक्शन में बना पी वन, ठीक, पी वन बोल दो आप, पी बोल दो, लो पी बोल दो, पीछे की डायरेक्शन में बना पी, तो ये पीछे की डायरेक्शन में, ओके, तो आगे की डायरेक्शन में भी इसको मोमेंटम कितना मिलेगा, पी मिलेगा। ओके स्टूडेंट्स, अब ये राइट हैंड डायरेक्शन है इसलिए हमने पी लिखा, ये लेफ्ट हैंड डायरेक्शन है हमने माइनस लिखा। तो अब इस रॉकेट को ध्यान से देखिए, ये पूरा एक सिस्टम है, अभी भी पूरा क्या एक सिस्टम है, गैसेस को भी हम ले रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि गैसेस उसी रॉकेट का पार्ट थी, कहीं बाहर से नहीं आई है, ठीक। तो नेट मोमेंटम अभी भी कितना है, नेट मोमेंटम अभी भी कितना है, चेक कर लीजिए, प्लस पी और प्लस करेंगे इसमें माइनस पी, तो आंसर कितना आएगा, plus P plus minus minus P is equal to zero. अभी भी नेट मोमेंटम कितना है, जीरो। यही तो principle of conservation of momentum है, ठीक। तो मोमेंटम को कंजर्व रखने के लिए आप कह सकते हो कि रॉकेट आगे की दिशा में चलता है, ठीक। ये मैंने आपको शॉर्ट में बताया, बाकी आपको डिटेल में करना हो तो आप हमारी प्लेलिस्ट वगैरह फॉलो कर सकते हैं, ओके। तो बस थोड़ा सा मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया शॉर्ट में। तो principle of conservation of momentum is involved in the working of a jet aeroplane, okay students, correct. तो इस तरीके से आप इसको सीख सकते हैं, ओके, नोट कर लीजिए।